नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS academy पर। आज के इस वीडियो में हम NEET और आईआईटी मेंस से रिलेटेड टॉपिक लेकर आए हैं। आज का हमारा टॉपिक है घर्षण, FRICTION। इस वीडियो में हम घर्षण के बारे में संपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि घर्षण होता क्या है, घर्षण को परिभाषित करेंगे, साथ में घर्षण के प्रकार जैसे स्थैतिक घर्षण और गतिक घर्षण। स्थैतिक घर्षण में भी हम सीमांत घर्षण बल के बारे में अध्ययन करेंगे, गति घर्षण में सर्पी घर्षण तथा लोटनी घर्षण के बारे में अध्ययन करेंगे। साथ में हम देखेंगे कि जो घर्षण है उसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, घर्षण कोण, विराम कोण के बारे में भी आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो ये जो वीडियो है वो पूर्णतया घर्षण पर आधारित है। घर्षण से रिलेटेड वीडियो होगा, घर्षण से रिलेटेड महत्वपूर्ण तथ्य हम यहाँ पर देखेंगे और उन पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस सॉल्व करने वाले हैं। विद्यार्थियों, घर्षण से रिलेटेड जो फ्री बॉडी डायग्राम है वो हम इस टॉपिक के अंत में, आज के इस वीडियो में हम घर्षण के बेसिक बातें समझेंगे और फ्री बॉडी डायग्राम हम एक उसके लिए हम अलग से वीडियो लेकर आएंगे। ठीक है विद्यार्थियों, हमने लास्ट वीडियो में बल के बारे में अध्ययन किया था कि बल क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं। उसमें प्रकार में हमने श्यान बल देखा, प्रतिक्रिया बल देखा, केंद्रीय बल, संरक्षी बल, बहुत सारे बल देखे, लेकिन घर्षण बल नहीं देखा। इसलिए नहीं देखा कि इस वीडियो में हम घर्षण बल के बारे में संपूर्ण अध्ययन करेंगे। ठीक है, वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा, धैर्य बनाकर रखिए, थ्योरेटिकल पार्ट अधिक है और ज़्यादा से ज़्यादा समझने का प्रयास करेंगे। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे घर्षण होता क्या है। विद्यार्थियों, घर्षण होता क्या है कि जब किसी पृष्ठ के ऊपर कोई वस्तु फिसलती है या फिसलने का प्रयास करती है तो दोनों पृष्ठों के बीच में गति का विरोध करने वाला एक बल कार्य करता है और उस बल को ही हम कहते हैं घर्षण बल। एक बार फिर से मेरी बात को सुन लीजिए कि जैसे हम ये जानते हैं कि किसी वस्तु को यदि हम किसी पृष्ठ पर धक्का मारें तो वो थोड़ी सी गति करने के पश्चात रुक जाता है अपने आप ही। तो उसके रुकने के पीछे, जैसे मैं गेंद को ही लुढ़का रहा हूँ, एक समतल पृष्ठ के ऊपर गेंद को धीरे से लुढ़का दिया तो गेंद लुढ़कती जाएगी, और यदि बिल्कुल क्षितिज पृष्ठ है तो एक स्थिति ऐसी आएगी, हालांकि थोड़ी दूरी तय करेगी, उसके पश्चात गेंद रुक जाएगी। इसी प्रकार से जैसे मैं किताब के धक्का मार रहा हूँ तो किताब क्या होगी, पृष्ठ के ऊपर थोड़ी सी गति करेगी, तत्पश्चात थोड़ी दूरी के पश्चात रुक जाएगी। तो ऐसा क्यों होता है?
ये घर्षण बल के कारण से ही रुक जाते हैं। घर्षण बल इनकी गति का विरोध करता है, तत्पश्चात ये स्थिर अवस्था में आ जाते हैं। तो इस वीडियो में हम घर्षण की छोटी से छोटी बारीकियां हैं उनको भी अच्छे से एक्सप्लेन करने वाले हैं। आप हमारे साथ में यूं ही बने रहिए। सबसे पहले हम घर्षण को परिभाषित कर देते हैं कि जब कोई वस्तु है वो किसी किसी पृष्ठ के ऊपर फिसलती है या फिसलने का जब प्रयास करती है तो गति का विरोध करने वाला जो बल होता है उसी बल को हम घर्षण बल कहते हैं, या केवल घर्षण कर दीजिए। केवल घर्षण का मतलब भी घर्षण बल ही है। ओके, ये एक संपर्क बल होता है। दो जब पृष्ठ एक दूसरे के संपर्क में होते हैं तब ये काम करता है। ओके, वस्तुएं जब संपर्क में होगी तो ही घर्षण बल काम करेगा और उनकी आपेक्षिक गति का विरोध करने वाला बल होता है। ओके, चलिए डेफिनेशन में आपके सामने रख देता हूं। एक एक करके हम इनके बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे कि जब कोई वस्तु जब कोई वस्तु किसी पृष्ठ पर किसी पृष्ठ पर फिसलती है, किसी पृष्ठ पर फिसलती है या फिसलने का प्रयास करती है, फिसलने का प्रयास करती है तो गति का विरोध करने वाला बल, गति का विरोध करने वाला बल, विरोध करने वाला बल घर्षण कहलाता है। क्या कहलाएगा? घर्षण कहलाता है। देखिए यहां पर एकदम क्लियर कर लीजिए कि जैसे ये हमारे पास में कोई पृष्ठ है, ये हमारे पास में क्या है, कोई पृष्ठ है, और इस पृष्ठ के ऊपर हम कोई वस्तु रख देंगे। जैसे ये हमारे पास में कोई वस्तु है, इस वस्तु के ऊपर हम एक बल लगा रहे हैं एफ। देखिए ये बल लगाने से हो सकता है कि वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाए और कई बार वस्तु गति भी नहीं कर पाती। यदि बल कम है तो वस्तु विराम अवस्था में भी रह जाती है। तो जिस डायरेक्शन में बल लग रहा है दोनों पृष्ठों के मध्य बल की विपरीत दिशा में, देखिए बल के समांतर, पृष्ठों के समांतर और उसकी विपरीत दिशा में एक यहाँ पर बल काम करेगा, इस डायरेक्शन में बल काम करेगा, जिसको हम घर्षण बल कहेंगे। जिसे क्या कहा जाएगा? घर्षण बल, जिसको हमने स्मॉल एफ से पुट किया है। ये वस्तु है और इस वस्तु के ऊपर ये तो है बाह्य बल एफ, बाह्य बल लगाया तो इस पृष्ठ पर, पृष्ठ के अनुदिश, वस्तु के ऊपर पृष्ठ के अनुदिश विपरीत दिशा में एक बल काम करता है जो कि इसकी गति का विरोध करता है, घर्षण बल कहलाता है। एफ से इसको हम पुट कर रहे हैं। ओके, तो घर्षण बल की डायरेक्शन पिंड की या वस्तु की गति की विपरीत दिशा में होती है, पृष्ठ के समांतर होती है। ओके, अब चल बात करते हैं हम घर्षण के प्रकार। घर्षण के प्रकार चले देखिए, घर्षण मूलतः दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। पहला जो प्रकार है वो है स्थैतिक घर्षण। स्थैतिक घर्षण, स्टैटिक FRICTION, और दूसरा है गतिक घर्षण। ये दो प्रकार हैं, एक एक करके दोनों को समझ लेते हैं। सबसे पहले समझेंगे स्थैतिक घर्षण। देखिए, हमने यहाँ पर घर्षण की डेफिनेशन में एक बात पुट करवाई कि जब कोई वस्तु किसी पृष्ठ पर फिसलती है, जब वो फिसलती है इट मीन्स वो गति कर रही है, तब जो घर्षण बल काम करेगा उसको हम कहेंगे गतिक घर्षण। देखिए, जब एक वस्तु दूसरे किसी पृष्ठ के ऊपर फिसल रही है, गति कर रही है, तो उस कंडीशन में, उस स्थिति में जो घर्षण बल काम कर रहा है उसको हम गतिक घर्षण कह रहे हैं। ओके, दूसरे देखो, या लगाकर मैंने लिखा है फिसलने का प्रयास करती है, फिसल नहीं रही है, वस्तु विराम अवस्था में है, फिसलने का प्रयास कर रही है, लेकिन गतिशील अवस्था में नहीं है। यदि वस्तु गतिशील अवस्था में आ गई तो वहां पर गति घर्षण काम करेगा, और जब तक वस्तु स्थिर अवस्था में है तब तक स्थैतिक घर्षण काम करेगा। तो यहां पर क्लियर कर लीजिए, स्थैतिक घर्षण क्या है कि बाह्य बल लग रहा है लेकिन बाह्य, उस बाह्य बल के अधीन भी वस्तु विराम अवस्था में है। जब तक विराम अवस्था में रहती है तब तक स्थैतिक घर्षण बल काम करता है। देखिए, मेरी बात को सुन लीजिए, मैं इसी डायग्राम से ही आपको समझाने का प्रयास करता हूं। आप ये समझ लीजिए कि हमारे घर में एक छोटा सा बक्सा है और उस बक्से के ऊपर हम एक बल लगा रहे हैं, इधर हम इसको खींच रहे हैं, छोटा बक्सा है। जैसे हमने इसके ऊपर एक न्यूटन का बल लगाया तो देखो बक्सा एक न्यूटन के बल से गति नहीं करेगा। अब बल तो लग रहा है, फिर वो बल गया कहाँ? तो देखिए, एक न्यूटन का जब आपने बल लगाया तो इस बल की ठीक विपरीत दिशा में पृष्ठ के अनुदिश यहां पर एक बल काम करता है, उसको हम एफ एस से पुट कर रहे हैं। इसे हम कहते हैं स्थितिक घर्षण। इसे क्या कहा जाता है? स्थितिक घर्षण कहा जाता है। जो कि ये जो एफ है वो है बाह्य बल। एफ क्या है? बाह्य बल, बाहर से लगाया जा रहा है। तो देखिए एक न्यूटन जब बाह्य बल है तो घर्षण बल कितना हुआ? एक न्यूटन हुआ। ये विराम अवस्था में है। ओके, अब जब यहां से हमने बल बढ़ा दिया, दो न्यूटन किया तो ये भी दो न्यूटन, तीन न्यूटन किया तो ये भी तीन न्यूटन। जैसे जैसे बल बढ़ाएंगे तो घर्षण बल भी उसी अनुपात में बढ़ता चला जाएगा। जब तक वस्तु विराम में है तब तक कौन सा बल काम करेगा? स्थिति घर्षण। तो विराम की स्थिति में बाह्य बल के बराबर घर्षण बल होता है। स्थिति घर्षण बल का मान बाह्य बल के इक्वल होता है। देखो इसको एकदम क्लियर कर लीजिए, जो स्थितिक घर्षण है एफ एस, ये बाह्य बल के इक्वल होता है, सीधा सीधा बाह्य बल के बराबर होगा। बाह्य बल एक न्यूटन तो घर्षण बल भी एक न्यूटन, बाह्य बल दो न्यूटन तो घर्षण बल भी दो न्यूटन, बाह्य बल तीन न्यूटन तो घर्षण बल भी तीन न्यूटन। ओके, आप जैसे जैसे बाह्य बल को बढ़ा रहे हैं घर्षण बल बढ़ता चला जा रहा है। It means बाह्य बल और घर्षण बल दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं, इक्वल। ओके, अब देखिए कि इस वस्तु के ऊपर हम बल लगा रहे हैं, बल लगा रहे हैं, बल को बाह्य बल इंक्रीज कर रहे हैं, तो एक स्थिति ऐसी आएगी कि ये जो वस्तु है वो गति करना प्रारंभ हो जाएगी, इसके गतिशील अवस्था आ जाएगी। देखो बल लगाएंगे बल लगाएंगे तो एक स्थिति ऐसी डेफिनेटली आएगी कि उसके पश्चात ये गति करना स्टार्ट हो जाएगा। तो गति करना स्टार्ट हो जाएगा तो इस स्थिति में देखें कि जब यहाँ पर हम बल लगा रहे हैं लगा रहे हैं, जैसे मान लीजिए कि हमने एक न्यूटन लगाया तो ये एक न्यूटन, दो लगाया तो दो, तीन लगाया तो तीन, चार लगाया तो चार, पाँच लगाया तो घर्षण बल भी पाँच, छः लगाया तो छः, सात लगाया तो सात, आठ लगाया तो आठ, नौ लगाया तो नौ, दस लगाया तो दस न्यूटन। और ये जो वस्तु है दस न्यूटन पर ठीक गति करना वाली स्थिति में आ जाती है। कौन सी स्थिति में आ जाती है कि इससे थोड़ा सा भी ज़्यादा बल लगा दें तो ये गतिशील अवस्था में आ जाएगी। हम ये जानते हैं कि एक स्थिति ऐसी आएगी कि उसके पश्चात वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाती है। उसके पश्चात वस्तु कौन सी अवस्था में आ जाएगी? गतिशील अवस्था में आ जाएगी। ओके, तो जो स्थितिक घर्षण बल का मान है एक स्थिति के पश्चात वो नहीं बढ़ पाएगा, उसके पश्चात तो वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाएगी। तो विराम की स्थिति में जो अधिकतम घर्षण बल काम कर रहा है उसे हम सीमांत घर्षण बल कह रहे हैं। उसे क्या कहा जा रहा है? सीमांत घर्षण बल।
सीमांत घर्षण, सीमांत घर्षण या सीमांत घर्षण बल, इसको हम एफ एस मैक्सिमम कहेंगे। एफ एस मैक्सिमम, देखो इसको भी एकदम क्लियर कर लेना। एफ एस है स्थितिक घर्षण और एफ एस मैक्सिमम है सीमांत घर्षण। ये जो सीमांत घर्षण है वो है स्थितिक घर्षण का अधिकतम मान। ये सीमांत घर्षण क्या होता है? स्थितिक घर्षण का अधिकतम मान होता है, ये अधिकतम मान। बताइए समझ आया कि नहीं आया? सीमांत घर्षण क्या है? स्थितिक घर्षण का जो मैक्सिमम मान होता है वो है सीमांत घर्षण। एफ एस मैक्सिमम से पुट करेंगे। देखो यहां पर मैंने जो एग्जांपल बताया ना, इसमें 10 न्यूटन के पश्चात यदि वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाती है तो ये जो 10 न्यूटन है ना, ये है सीमांत घर्षण बल। ओके, कई बार क्वेश्चन ऐसे आता है, जैसे हमारे notes में भी आपको एक ऐसे क्वेश्चन मिलेगा कि सीमांत घर्षण बल का मान 10 न्यूटन है। देखो क्वेश्चन समझना, एफ एस मैक्सिमम आपको कितना दे रखा है? एफ एस मैक्सिमम है 10 न्यूटन, और यदि वस्तु के ऊपर बाह्य बल लगा रहे हैं हम 8 न्यूटन का, बाह्य बल कितना लगा रहे हैं? 8 न्यूटन का, तो घर्षण बल कितना होगा? देखो सीमांत घर्षण बल से कम यदि आप थोड़ा आ, कम घर्षण बल लगाएंगे तो वस्तु यदि विराम अवस्था में है तो उस कंडीशन में जो घर्षण बल काम करेगा वो स्थिति घर्षण बल काम करेगा। यदि ये सीमांत घर्षण बल है 10 न्यूटन, आप 8 ही लगा रहे हैं, तो घर्षण बल यहां पर स्थिति घर्षण बल काम करेगा और 8 न्यूटन का ही काम करेगा। ओके, यहां तक क्लियर हो जाना चाहिए। एक बार सीमांत घर्षण बल के बारे में फिर से सुन लीजिए। सीमांत घर्षण क्या है? स्थिति घर्षण का मैक्सिमम मान है, और जो सीमांत घर्षण है उसके उससे थोड़ा सा भी ज्यादा बल लगा दिया तो वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाएगी, गति करना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये स्थिति घर्षण का अधिकतम मान होता है। उस स्थिति में वस्तु ठीक गति करने की अवस्था में आ जाती है, ठीक गति करने की अवस्था में आ जाएगी। अब देखिए जो स्थिति घर्षण है इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, हालांकि इसका मान बाह्य बल के इक्वल होता है। ओके, मैं यहां पर बात करता हूं सीमांत घर्षण की। तो सीमांत घर्षण बल का विद्यार्थियों फॉर्मूला होता है, गति घर्षण का भी फॉर्मूला होता है। तो समझें, जो सीमांत घर्षण बल है F S maximum, F S maximum ये अभिलंब प्रतिक्रिया बल के समानुपाती होता है। किसके समानुपाती होता है? अभिलंब प्रतिक्रिया बल। देखो अभिलंब प्रतिक्रिया बल को कई बार नॉर्मल फोर्स कहा जाता है, इसलिए कई जगह पर कैपिटल एन से, कैपिटल एन से भी पुट कर देते। हम यहाँ पर कैपिटल एन से पुट नहीं करेंगे क्योंकि हम न्यूटन को एन से लिखेंगे, तो थोड़ी बहुत कंफ्यूजन की स्थिति न हो, चीज़ें सारी क्लियर रही, इसलिए मैंने यहाँ पर अभिलंब प्रतिक्रिया बल को किससे पुट कर दिया है? कैपिटल आर से पुट कर दिया है। अभिलंब प्रतिक्रिया बल क्या होता है? वस्तु के ऊपर पृष्ठ के ठीक लंबवत दिशा में काम करने वाला जो बल है वो है अभिलंब प्रतिक्रिया बल। ये क्या है? अभिलंब प्रतिक्रिया बल। ओके, समझ लीजिए इसे कि ये हमारे पास में वस्तु है, जैसे हम इसका द्रव्यमान है एम कंसीडर कर लें, तो इसके ऊपर पृष्ठ के ठीक लंबवत दिशा में एक, देखो ये जो वस्तु है इस पृष्ठ के ऊपर एक बल लगाएगी जिसे हम एम जी के रूप में लिख सकते हैं। अब ये जो पृष्ठ है इस वस्तु के ऊपर भी एक बल लगाता है जिसको हम प्रतिक्रिया बल, अभिलंब प्रतिक्रिया बल कहते हैं, कैपिटल आर से प्रदर्शित करते हैं। ओके, तो जो सीमांत घर्षण बल होता है वो इस अभिलंब प्रतिक्रिया बल के समानुपाती होता है। क्लियर? तो यहां से हम प्रोपोर्शनल का साइन हटाएंगे और एक कांस्टेंट पुट कर देंगे, और उस कांस्टेंट को हम म्यू एस से पुट कर रहे हैं। ये जो म्यू एस है वो स्थैतिक घर्षण गुणांक कहलाता है। फॉर्मूला ये आ चुका है, फॉर्मूला आ चुका है। म्यू एस क्या है? स्थैतिक घर्षण गुणांक, स्थैतिक घर्षण गुणांक कहलाता है। ओके, क्या कहलाता है? स्थैतिक घर्षण गुणांक। म्यू एस से इसको हम पुट करें। अब देखो इस म्यू एस का मान किस पर डिपेंड करेगा। यहां पर एक तो पृष्ठ है, समतल पृष्ठ है, एक वस्तु का पृष्ठ है, तो दो पृष्ठ हो गए हैं। दोनों पृष्ठों की प्रकृति पर निर्भर करता है कि संपर्क में आने वाले जो दोनों पृष्ठ हैं उनके पृष्ठों की प्रकृति पर। जैसे आप ये चिकने पृष्ठ पर इसको गति करवा रहे हैं, खुरदरे पर करवा रहे हैं, मिट्टी पर करवा रहे हैं, तो इस पृष्ठ की प्रकृति पर डिपेंड करेगा, और किसको गति करवा रहे हैं उसके पृष्ठ के ऊपर भी डिपेंड करेगा। तो संपर्क तलों की प्रकृति पर म्यू एस का मान डिपेंड करेगा। म्यू एस का मान है तो कांस्टेंट, बट, अ, उनकी जो नेचर है, पृष्ठों की नेचर है, उसके ऊपर इसकी वैल्यू डिपेंड करती है। तो म्यू एस का मान किस पर निर्भर करता है? म्यू एस का मान पृष्ठों की प्रकृति पर निर्भर करता है, पृष्ठों की प्रकृति पर निर्भर, प्रकृति पर डिपेंड करता है, जबकि पृष्ठों के क्षेत्रफल पर डिपेंड नहीं करता। पृष्ठों के क्षेत्रफल पर डिपेंड नहीं करेगा भाई, कितना क्षेत्रफल संपर्क में है उससे इसका कोई लेना देना नहीं है। तो बताइए यहां तक समझ में आ गया क्या? एफ एस मैक्सिमम बराबर क्या आ गया? म्यू एस इंटू आर। और इस डायग्राम में जो आर है वो किसके इक्वल है? एम जी के इक्वल है। आर किसके तुल्य है? एम जी के इक्वल है। देन यहां से F S maximum equal to क्या पुट कर देंगे हम? Mu S M G, mu S M G ये पुट कर देंगे। F S maximum equal to mu S M G हम पुट कर देंगे। तो विद्यार्थी यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। सीमांत घर्षण बल तक हमने अच्छे से क्लियर कर लिया है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे गतिक घर्षण की। गतिक घर्षण होता क्या है, इसके प्रकार हम यहाँ पर देख लेते हैं। चलिए मैं इन सबको एक बार यहाँ से मिटा देता हूँ। हम बात करेंगे गतिक घर्षण की। मैंने एकदम क्लियर कर दिया है कि स्थितिक घर्षण विराम अवस्था में काम करता है और गतिक घर्षण गतिशील अवस्था में ही काम करेगा। तो देखिए हमारा अब टॉपिक रह गया सेकंड पार्ट, गतिक घर्षण। गतिक घर्षण क्या है कि जब कोई वस्तु, देखो अब तक तो वस्तु स्थिर अवस्था में थी, ये जो पृष्ठ है इसके ऊपर ये स्थिर अवस्था में पड़ी थी, तब तक तो स्थितिक घर्षण सीमांत घर्षण बल काम करता है। लेकिन सीमांत घर्षण तक जैसे ही जस्ट उससे ऊपर बल लगता है वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाती है। वस्तु क्या आ जाएगी? फिर देखिए सीमांत घर्षण बल से थोड़ा एक बार गति करना वस्तु स्टार्ट हो जाती है, फिर बाह्य बल का मान सीमांत घर्षण बल से थोड़ा सा कम भी कर दें तो भी वस्तु गतिमान बनी रहती है। मेरे इस स्टेटमेंट को फिर से सुन लीजिए कि सीमांत घर्षण बल से जस्ट थोड़ा सा बल लगाएंगे तो वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाएगी, वस्तु गति करती रहेगी और उस स्थिति में गति का विरोध करने वाला जो बल होता है उस बल को हम गतिक घर्षण कहते हैं। ओके, गतिक घर्षण का मान सीमांत घर्षण से थोड़ा सा कम होता है, थोड़ा सा क्या होगा? कम। ये एकदम क्लियर हो जाना चाहिए। यहां पर देखिए कि ये गतिशील अवस्था में काम करता है। कौन सी अवस्था में काम करेगा? गतिशील अवस्था में काम करेगा। और इस घर्षण बल को हम एफ के से पुट करते हैं। किससे पुट करेंगे? एफ के से हम इसको लिखते हैं, पुट करते हैं। एक बार देखिए इसी डायग्राम में समझेंगे।
हम कुछ चीज़ें यहाँ से ही, इसी डायग्राम से ही समझ लेते हैं। देखिए यहाँ से मैं हटा देता हूँ। अब वस्तु आ गई है गतिशील अवस्था में। कौन सी अवस्था में पहुंच गए हैं हमें? सीमांत घर्षण से थोड़ा सा ज्यादा बल लगा दिया है, ठीक है। थोड़ा सा जैसे ही बल ज्यादा लगाएंगे, F का जो मान है वो एफ एस मैक्सिमम से ज़्यादा होगा, तो वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाएगी। और जब वस्तु गति कर रही होती है तो उस कंडीशन में जो लगने वाला घर्षण बल होता है उसको हम गतिक घर्षण कहते हैं। F कैसे प्रदर्शित करेंगे, किससे लिखा जाएगा? F कैसे हम उसको प्रदर्शित करेंगे, लिखेंगे, ठीक है। अब देखें ये जो F के है इसका मान भी अभिलंब प्रतिक्रिया बल के समानुपाती होता है। इसका भी एक फॉर्मूला है, वो भी हम देख लेते हैं कि F के है वो अभिलंब प्रतिक्रिया बल के समानुपाती होता है। यहां से हम प्रोपोर्शनल का साइन हटा देंगे और एक कांस्टेंट पुट करेंगे और उस कांस्टेंट को म्यू के से पुट कर रहे हैं। किससे लिखा जा रहा है? म्यू के। ये जो म्यू के है इसको हम गतिक घर्षण गुणांक कहते हैं। गत, गतिक घर्षण गुणांक, और इसका मान भी दोनों पृष्ठों की प्रकृति पर निर्भर करता है, लेकिन प्रकृति पर तो क्या है, डिपेंड करता है दोनों पृष्ठों की प्रकृति किस प्रकार की है, लेकिन दोनों के वेग पर निर्भर नहीं करता, दोनों के वेग के ऊपर डिपेंड नहीं करता। ओके, तो गतिक घर्षण आपको समझ में आ जाना चाहिए, एफ के इक्वल टू, देखो सीमांत घर्षण और गतिक घर्षण दोनों का फॉर्मूला दिखने में एक जैसे, वहां पर एफ एस मैक्सिमम था और यहाँ पर म्यू एस था, यहाँ पर एफ के, यहाँ पर म्यू के आ गया। ओके, और इसी डायग्राम से यदि आप देखें तो ये जो आर है वो एम जी के इक्वल है। आर किसके तुल्य है? एम जी के इक्वल। देन यहां से क्या आ जाएगा, म्यू के एम जी आ जाएगा, म्यू के एम जी। यहां तक क्लियर हो जाना चाहिए, समझ में आ जाना चाहिए। आप यहां पर देखेंगे कि ये जो म्यू के, इससे पहले हमने क्या पढ़ा, म्यू एस, ये दोनों ही मात्रकहीन होते हैं। दोनों ही कैसे होते हैं? मात्रकहीन होते हैं, विमाहीन होते हैं। इनका मान पदार्थ की जो पृष्ठ है उनकी प्रकृति पर निर्भर करता है। मैं आपको यहां पर क्लियर कर दूं कि म्यू एस का मान म्यू के से अधिक होता है। म्यू एस का मान क्या होता है? म्यू के से अधिक होता है। It means F S maximum है वो भी एफ के से अधिक होगा। एफ एस मैक्सिमम क्या होता है? एफ के से थोड़ा सा मामूली सा अधिक होता है। क्लियर? चलिए मैं एक ग्राफ के जरिए आपको समझाता हूं कि घर्षण बल तथा बाह्य बल के बीच में यदि हम ग्राफ खींचें तो किस प्रकार का ग्राफ प्राप्त होगा। चलिए देखिए, हम गति घर्षण के प्रकार देखेंगे, उससे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं। इधर तो हम ले लेते हैं घर्षण, घर्षण बल ले लिया, इधर मैं ले लेता हूं बाह्य बल। एक ग्राफ के जरिए आपको समझा रहा हूं अब तक जो हमने पढ़ा वो। हम बाह्य बल का मान है जैसे जैसे बढ़ाते हैं, इस तरीके से बाह्य बल का मान बढ़ा रहे हैं, तो जो घर्षण बल है वो समानुपातिक रूप से बढ़ रहा है। यहां पर देखें बाह्य बल बढ़ रहा है तो घर्षण बल भी बढ़ रहा है, लेकिन एक स्थिति ऐसी आएगी कि उसके ऊपर जो घर्षण बल है वो अधिकतम हो जाएगा, और घर्षण बल का जो अधिकतम मान है उसको हम कहते हैं F S maximum, F S maximum. अब बाह्य बल आप फिर से बढ़ा रहे हैं, बाह्य बल फिर से बढ़ा रहे हैं, तो देखिए जो घर्षण बल है वो सीमांत घर्षण बल से थोड़ा सा कम लगेगा, थोड़ा सा कम, जिसे हम गतिक घर्षण कहते हैं। देखिए इस स्टेट से पहले तक इससे यदि कम बल लग रहा है तो वस्तु विराम में रहती है। यहां तक तो क्या रहेगी, वस्तु विराम में रहेगी। यहां से यहां तक जब बल लगाया जा रहा है तो वस्तु विराम में रहेगी, और यहां पर जो एफ एस है वो बाह्य बल के समानुपाती है, दोनों एक दूसरे के समानुपाती होंगे। ये जो बल होता है वो एफ एस मैक्सिमम होता है, ये जो बल होता है वो एफ के होता है, और बाह्य बल आप चाहे कितना ही बढ़ा दें, अब गति घर्षण काम करेगा और वो नियत रहता है। यहां पर जो वस्तु है वो गतिशील अवस्था में आ जाती है। कौन सी अवस्था में आ जाती है? गतिशील अवस्था में आ जाती है। तो ये ग्राफ भी आप अच्छे से समझ लेंगे। इस ग्राफ में क्या है कि प्रारंभ में जब तक वस्तु विराम अवस्था में रहती है तो बाह्य बल और घर्षण बल दोनों एक दूसरे के समानुपाती होती है। विराम अवस्था में अधिकतम जो घर्षण बल काम करता है उसको हम सीमांत घर्षण बल कहते हैं। ये हमने एफ एस मैक्सिमम दिखा दिया। फिर देखिए जब सीमांत घर्षण बल की स्थिति से भी ज्यादा बल लगाया जाता है तो वस्तु गतिशील अवस्था में आ जाती है और उस स्थिति में जो घर्षण बल काम करता है उसको हम गतिक घर्षण कहते हैं। और गतिक घर्षण का मान सीमांत घर्षण से थोड़ा सा कम होता है, थोड़ा सा क्या होता है, कम होता है। गतिक घर्षण का मान नियत बना रहता है। देखो स्थिति घर्षण का मान तो चेंज हो रहा है, बाह्य बल के अकॉर्डिंग बदल रहा है, बट गतिक घर्षण का मान है नियत रहता है, कांस्टेंट रहता है। यहां पर एक चीज क्लियर हो जाती है कि एफ एस मैक्सिमम है वो एफ के से अधिक होता है। तो यहां से एक रिजल्ट और भी निकल जाएगा कि जो म्यू एस है वो म्यू के से भी अधिक होता है। ओके, इनका जो मान है वो दोनों पृष्ठों की प्रकृति पर डिपेंड करता है। ओके, ये मैंने आपको क्लियर कर दिया है, यहां तक समझ में आ जाना चाहिए और ये फॉर्मूला भी समझ में आ जाना चाहिए।
ठीक है, आ गया समझ में? एक बार मैं इनको हटा देता हूं। बात करते हैं अब हम गतिक घर्षण के प्रकार। जो गतिक घर्षण हम पढ़ रहे हैं ये कितने प्रकार का होता है? तो विद्यार्थियों, गतिक घर्षण दो प्रकार का होता है। गतिक घर्षण कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। वस्तु गतिशील अवस्था में ही रहेगी, लेकिन वो भी दो तरीके की गति हो सकती है, सर्पी घर्षण और लोटनिक घर्षण। सर्पी घर्षण तथा लोटनी घर्षण। गतिक घर्षण के प्रकार, तो ये कितने प्रकार का है? दो प्रकार का है। कितने प्रकार हैं? दो प्रकार। देखिए, पहला जो प्रकार है वो है सर्पी घर्षण। सर्पी घर्षण। दूसरा जो प्रकार है लोटनिक घर्षण। दूसरा कौन सा प्रकार है? लोटनिक घर्षण। ठीक है, सर्पी घर्षण तथा लोटनी घर्षण। अब सर्पी घर्षण का मतलब है जब कोई वस्तु किसी पृष्ठ के ऊपर सरकती है, देखो वर्ड सुन लीजिए, सरकती है या फिसलती है, तब जो घर्षण बल काम करता है ना, तो उसको हम कहते हैं सर्पी घर्षण। अब तक जो हमने पढ़ा ना गति घर्षण में, वो सर्पी घर्षण ही था। कौन सा था? सर्पी घर्षण। कि जब वस्तु किसी पृष्ठ के ऊपर क्या होती है, फिसलती है या सरकती है, सरक रही है या फिसल रही है, तब जो घर्षण बल काम करता है ना, उसको हम सर्पी घर्षण कहते हैं। क्या कहा जाता है? सर्पी घर्षण कहा जाता है। फिर हम आगे बढ़ते हैं, लोटनी घर्षण। ये थोड़ा सा काम का है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी है। देखिए, लोटनिक घर्षण के अंदर वस्तु है वो लुढ़कती है। वस्तु क्या होगी? पृष्ठ के ऊपर लुढ़केगी। और लुढ़कने के लिए देखिए हमें क्या, किसकी जरूरत है? या तो गोला लुढ़कता है या बेलन लुढ़कता है। जैसे हमारे पास में कोई पृष्ठ है विद्यार्थी, लोटनी घर्षण की बात करते हैं। लोटनी घर्षण के अंदर जो वस्तु है वो लुढ़कती है। ये हमने पहले ही पुट कर दिया है कि सर्पी घर्षण के दौरान जो वस्तु है वो फिसलती है या सरकती है, तो जो घर्षण बल काम करता है उसको सर्पी घर्षण। और यदि वस्तु लुढ़क रही है उस स्थिति में जो घर्षण बल काम करता है उसको हम लोटनी घर्षण कहते हैं। जैसे कोई गेंद हो, कोई बेलन हो, गोला हो, तो वो सब कुछ लुढ़कने की स्थिति में ही होंगे। ये हमारे पास में कोई पृष्ठ है और जैसे ये कोई बेलन या गोला है और इसकी रेडियस है स्मॉल आर, स्मॉल आर इसकी रेडियस है, तब यहां पर जो लोटनिक घर्षण काम करता है, लोटनिक घर्षण, ये जो लोटनी घर्षण यहां पर काम करता है, एफ आर से पुट करेंगे, ये अभिलंब प्रतिक्रिया बल के समानुपाती तथा जो वस्तु लुढ़क रही है उसकी रेडियस के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यहां पर इन चीजों को क्लियर कर लेना, एफ आर है वो अभिलंब प्रतिक्रिया बल के समानुपाती तथा जो गोला है, बेलन है, उसकी रेडियस के व्युत्क्रमानुपाती होगा। यहां से प्रोपोर्शनल का साइन हटा देंगे और एक कांस्टेंट पुट करेंगे म्यू आर। कांस्टेंट हमने क्या पुट कर दिया है, म्यू आर पुट कर दिया है। ओके, ये जो म्यू आर है वो लोटनिक घर्षण गुणांक कहलाता है। म्यू आर क्या है, लोटनिक घर्षण गुणांक। चलिए इन चीजों को क्लियर कर लीजिए। यह है लोटनिक घर्षण गुणांक, लोटनिक घर्षण गुणांक म्यू आर। देखिए ये जो म्यू आर है, लोटनिक घर्षण है, वो अन्य सभी घर्षणों से कम होता है। लोटनिक घर्षण अन्य सभी घर्षणों से क्या होगा, कम होगा। इट मीन्स जो म्यू आर है वो म्यू के से कम होगा, सर्पी घर्षण से ये कम होता है। देखिए जो पहिए का आविष्कार है वो काफ़ी फायदेमंद, इसी वजह से काफ़ी फायदेमंद रहा, क्योंकि जैसे ही वस्तु, जैसे हमारे पास में ये वस्तु और बक्सा है, इसके नीचे पहिया लगा देंगे तो ये आसानी से फिसलेगा। आगे बात समझ, क्योंकि घर्षण बल वहां पर कम हो जाएगा। कम बाह्य बल में भी इसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हैं। तो यहां पर इन चीजों को क्लियर कर लीजिए। म्यू आर, देखिए म्यू आर का मात्रक होता है, म्यू आर का मात्रक होगा, क्योंकि यहां से म्यू आर बराबर क्या हो जाएगा, एफ आर बटे में कैपिटल आर, ये तो मात्रक ही हो गया, ये आर उधर चला जाएगा तो म्यू आर का मात्रक मीटर होता है। म्यू आर का मात्रक क्या होगा, मीटर, ये इसका मात्रक होता है, जबकि म्यू के या म्यू एस का मात्रक नहीं होता, उनकी विमा भी नहीं होती। एक चीज यहां पर क्लियर कर लेना कि mu R less than mu K और वेरी वेरी लेस देन है ये, इनकी तुलना में तो ये क्या है, काफी छोटा होता है। ओके, तो यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चंस अब हम यहां पर लेंगे, फिर उसके पश्चात हम घर्षण के लाभ और हानियों की चर्चा करेंगे। ये घर्षण के क्या लाभ हैं, घर्षण क्यों जरूरी है, घर्षण क्यों आवश्यक है, उसकी चर्चा करेंगे, और घर्षण हमें नुकसान कैसे पहुंचाता है उसकी भी चर्चा हम आगे करने वाले हैं। कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस अब देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन आप देखेंगे कि एक दो किलोग्राम का बॉक्स कार की छत पर रखा हुआ है। कार है और उसकी छत के ऊपर हमने एक बॉक्स रख दिया है।
तो कार का अधिकतम एक्सेलरेशन क्या होगा जब बॉक्स स्थिर रहे? कौन सी अवस्था में रहना चाहिए? स्थिर अवस्था में। बॉक्स और कार की छत के मध्य का जो स्थिति घर्षण गुणांक है वो 0.2 दे रखा है। हमें g बराबर 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर यूज में लेना है। एक बार इसे क्वेश्चन को समझें कि जैसे ये हमारी कार है और इसकी छत पर ये बॉक्स रखा हुआ है। देखिए कार जब ए त्वरण से इधर की ओर गति करेगी तो इस बॉक्स के ऊपर एक आभासी बल इसकी विपरीत दिशा में काम करेगा और उसका एक्सेलरेशन होगा ए जीरो। आभासी बल काम करेगा और वो आभासी बल चाहे तो आप एम ए जीरो से पुट कर देंगे। यह है आभासी बल, ओके, इसका द्रव्यमान है स्मॉल एम। जब ये इसके ऊपर काम करेगा तो ये जो बॉक्स है वो इसके ऊपर इधर फिसलेगा, लेकिन तब तक नहीं फिसलता जब तक सीमांत घर्षण बल से कम मान का घर्षण बल लग रहा हो, कम बाल, कम मान का आभासी बल लग रहा हो। यदि सीमांत घर्षण बल के बराबर बाह्य बल लग गया तो उससे ज़्यादा लग गया तो ये फिसल जाएगा। तो हमारे को ये पूछा, पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन में कि स्थिर अवस्था में कब तक रहेगा? जब तक रहेगा जब तक कि इसके ऊपर सीमांत घर्षण बल के बराबर आभासी बल बाह्य बल नहीं लग जाता। तो इधर ये काम कर रहा है एफ एस मैक्सिमम। तो जो एफ एस मैक्सिमम है वो एम ए जीरो के बराबर है, एम ए जीरो के बराबर है। तो एम ए जीरो बराबर एफ एस मैक्सिमम, तो ये आ गया म्यू एस इंटू में कैपिटल आर। कैपिटल आर कितना हो जाएगा, ऊपर की ओर लग रहा है आर, तो कैपिटल आर होता है एम जी। तो यहां से एम से एम क्या हो गया, कैंसिल हो गया। ए जीरो जो हमें ज्ञात करना है mu S into G, mu S का मान है 0.2, जी का मान हमें 10 यूज में लेना है, तो ए जीरो बराबर कितना आ गया, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यदि कार का जो एक्सेलरेशन है वो 0.2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से ज़्यादा होगा तब ये बॉक्स फिसल कर पीछे की ओर लुढ़क जाएगा, पीछे की ओर गति करना स्टार्ट हो जाएगा। हमारे को ये पूछा कब तक स्थिर रहेगा, जब तक कि उसका एक्सेलरेशन 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर तक नहीं होता। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें कि कार सीधी सड़क सती सड़क पर वी जीरो वेग से गति कर रही है। यदि टायर और सड़क के बीच का घर्षण गुणांक म्यू हो तो कार को रोकने हेतु न्यूनतम दूरी क्या होगी। देखिए कार है वो वी जीरो वेग से गति कर रही है, वी जीरो इसका वेग है, ये प्रारंभिक वेग है, अंतिम वेग इसका है जीरो, अंतिम वेग इसका कितना है जीरो। हमें दूरी पूछी है, क्या पूछा गया है, दूरी। तो वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. रोका जा रहा है, कार को रोका जा रहा है, तो रोका जा रहा है तो वहां यहां पर जो घर्षण, जो एक्सेलरेशन काम करेगा ए है वो गति की विपरीत दिशा में काम करेगा, रोकने वाला है ना, तो यहाँ पर एक घर्षण बल ही तो काम कर रहा है, घर्षण की वजह से ही तो रुक रहा है। तो यहाँ से ये जीरो बराबर U square minus two A S और एस बराबर आ गया यू स्क्वायर अपॉन में टू ए। अब ये जो ए है, ए है वो कौन सा वाला ए है ये हम देख लेते हैं। देखिए एम ए बराबर क्या होता है एफ एस, यहां पर क्या है एफ के, एफ के या यहां पर एफ ही समझ लीजिए, और एफ बराबर होता है म्यू इंटू आर, और आर बराबर क्या होता है एम जी, क्योंकि यहां पर हमें स्पेशल कुछ भी नहीं दे रखा, तो ए बराबर कितना आ गया है म्यू जी, क्योंकि यहाँ पर न तो म्यू एस दे रखा न ही म्यू के दे रखा, सिर्फ म्यू दे रखा है, तो म्यू कर देंगे हम। तो एस बराबर क्या आ गया U square upon two mu G. Clear कर लेना इसको। ए बराबर यहां पर म्यू जी है, ए बराबर क्या है म्यू जी, वो हमने यहां से निकाला है इससे। ओके, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि दो किलोग्राम का एक पिंड दो मीटर पर सेकंड के अचर वेग से एक घर्षण युक्त क्षैतिज तल में खींचा जा रहा है। यदि सतह और पिंड के बीच घर्षण गुणांक जीरो पॉइंट दो जीरो हो तो पाँच सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा। क्वेश्चन समझें एक बार, ऊष्मा क्या होता है, पहले ऊष्मा ज्ञात करना है। इसका मतलब जब यहाँ पर हमें जो पिंड दे रखा है वो दो मीटर प्रति सेकंड के वेग से, अचर वेग से एक घर्षण युक्त तल के ऊपर खींचा जा रहा है, और इस पिंड का जो द्रव्यमान है वो दो किलोग्राम है। पिंड का द्रव्यमान कितना है दो किलोग्राम। घर्षण गुणांक हमें म्यू दे रखा है जीरो पॉइंट दो, समय हमें पाँच सेकंड दे रखा है। समय कितना दे रखा है पाँच सेकंड। हमें क्या ज्ञात करना है कि जब पिंड फिसलता है तो पृष्ठों के बीच में ऊष्मा उत्पन्न होती है, उस ऊष्मा की वैल्यू क्या होगी वो हमें ज्ञात करनी है। चलिए तो पहले हम कार्य ज्ञात कर लेते हैं। पाँच सेकंड तक जब वो फिसलता है तो कार्य कितना होगा, कार्य बराबर होता है बल गुणा में विस्थापन, बल गुणा में विस्थापन। बल यहां पर होता है mu S into R, mu S into R या म्यू आर कर देता हूं मैं, और विस्थापन हो गया वेग इंटू समय। तो यहां पर आ गया म्यू आर बराबर होता है M G V into T, सबका मान पुट कर दीजिए। म्यू का मान हमारे को जीरो पॉइंट दो, द्रव्यमान दो, जी का मान होता है नाइन पॉइंट एट, वी का मान हमें क्वेश्चन में दे रखा है दो और टी हमें पाँच दे रखा है। इन दोनों को गुणा करेंगे दस, दस से ये पॉइंट हट जाएगा, देखो पॉइंट हट जाएगा, तो चार को नाइन पॉइंट एट से गुणा करेंगे तो ये आ गया उनचालीस पॉइंट दो जूल, डब्ल्यू आ गया। उत्पन्न ऊष्मा पूछी है तो डब्ल्यू अपॉन में जे, डब्ल्यू अपॉन में जे।
जे का जो मान है इसको हम कैलोरी में कन्वर्ट कर रहे हैं। ये देखो एक जो किया गया कार्य है वही उष्मा के बराबर होगा। एक तो ये है कि जूल में चाहिए तो, और यदि कैलोरी में कन्वर्ट करना है तो चार पॉइंट एक आठ दो का भाग लगा दीजिए। तो मैं यहाँ पर चार पॉइंट दो का भाग लगा देता हूँ। अब ये कैलोरी में कन्वर्ट हो गया, नाइन पॉइंट थ्री थ्री कैलोरी आ जाएगा, नाइन पॉइंट थ्री थ्री कैलोरी। तो विद्यार्थियों अब हम यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस और ले लेते हैं, कुछ क्वेश्चंस और देख लेते हैं हम। देखिए पहले तो इन क्वेश्चंस को समझें कि यहाँ पर एक वस्तु है, पिंड है, बॉडी है, गुटका है, जो कि किसी पृष्ठ के ऊपर v वेग से गति कर रहा है। इसका प्रारंभिक वेग कितना है, v, और इस गुटके तथा पृष्ठ के बीच का जो घर्षण गुणांक है वो है म्यू। हमें पूछा विराम में आने में लगा समय। देखिए प्रारंभिक वेग हमें कितना दे रखा है, v, और अंतिम वेग जीरो, क्योंकि विराम में ला रहे हैं हम। तो देखिए यहां से v बराबर होता है u प्लस में ए टी। हमें क्या चाहिए, देखो v का मान तो यहां पर अंतिम वेग तो है जीरो, प्रारंभिक वेग है v, और यहां पर ये विपरीत दिशा में एक्सेलरेशन काम करेगा तभी वस्तु है वो विराम में आएगी। तो v अपॉन में a है, v अपॉन में a। अब इस a का मान निकाल लेते हैं। A यहाँ पर इस पर लगने वाला बल ma, इसकी विपरीत दिशा में यहाँ पर घर्षण बल काम करेगा F। तो जो ma है वो इस घर्षण F के इक्वल होगा, और घर्षण क्या होता है, म्यू इंटू आर, और म्यू आर क्या होता है, एम जी। तो यहां से m से m कैंसिल हो गया, a बराबर आ गया म्यू जी। देन यहां से क्या आ गया, t बराबर v अपॉन में म्यू जी। ये आ गया समय, ये क्या आ चुका है, समय आ चुका है। ओके, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अगले एग्जाम्पल में हमें एक किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु दे रखी है और वस्तु तथा पृष्ठ के बीच का घर्षण गुणांक जीरो पॉइंट एक। हमें इस सिचुएशन में इस क्वेश्चन के अंदर जी की वैल्यू nine point eight metre per second square use में लेनी है। गतिमान कराने हेतु आवश्यक बाह्य बल, गतिमान कराने हेतु आवश्यक बाह्य बल क्या होगा? तो बाह्य बल हम लगाएंगे इधर, जैसे बाह्य बल हमने एफ लगा दिया तो इधर घर्षण बल काम करेगा स्मॉल एफ, तो बाह्य बल एफ बराबर आ गया स्मॉल एफ, और स्मॉल एफ बराबर आ गया म्यू इंटू आर, और आर आ गया M into G, M into G. सबकी वैल्यू पुट कर दीजिए। म्यू का मान हमें क्वेश्चन में जीरो पॉइंट एक, एम का मान हमें एक, नाइन पॉइंट एट, तो ये आ गया जीरो पॉइंट nine eight newton. F कितना लगाना पड़ेगा, zero point nine eight newton, तब ये जो वस्तु है वो गतिशील अवस्था में आएगी। एक एक बार क्वेश्चन को अच्छे से समझना होगा, तब जाकर आप आंसर फाइंड आउट कर पाएंगे। अगले क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन को पहले समझो कि हमारे पास में एक ट्रक है और उस ट्रक के अंदर एक गुटका रखा हुआ है। ट्रक ए जीरो एक्सेलरेशन से आगे की ओर बढ़ रहा है। मैं आपको बता दूं कि जब कोई गुटका ट्रक के अंदर रखा हुआ, पृष्ठ ट्रक के जो पृष्ठ है, फर्श है, उसके पृष्ठ और गुटके के बीच में घर्षण बल काम करेगा, क्योंकि जब ये ए जीरो त्वरण से आगे की ओर बढ़ रहा है तो इसके ऊपर पीछे की ओर एम ए जीरो एक आभासी बल काम करेगा। तो इस आभासी बल की विपरीत दिशा में यहाँ पर एक घर्षण बल काम करेगा एफ। तो हमें यहाँ पर यह पूछा है कि इस घर्षण बल एफ का मान क्या होगा, घर्षण बल एफ का मान क्या होगा। ओके, देन यहां से घर्षण बल एफ का मान क्या होगा, गुटके पर घर्षण बल पूछा है। देन यहां से क्या आ जाएगा, देखिए एफ बराबर, एफ बराबर हमें क्या दे रखा है, म्यू इंटू आर और म्यू इंटू आर, और आर बराबर हमारे पास में क्या होता है, M into G, M into G. यहां से ये एम ए जीरो के इक्वल भी है, तो हमें यहां पर देखिए ए जीरो का मान तो दे रखा है, घर्षण का भी, घर्षण गुणांक का भी मान हमें क्वेश्चन में दे रखा है। एम का मान यहाँ पर हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो देखिए एम का मान मैं आपको बता दूं क्वेश्चन में ही दिया हुआ है एक किलोग्राम। एम का मान कितना दे रखा है, एक किलोग्राम। चलिए तो एफ बराबर म्यू एम जी, तो यहाँ से म्यू का मान हमारे पास में जीरो पॉइंट छः, एम का मान हमारे पास में कितना आ गया एक, जी का मान नाइन पॉइंट एट हम यूज में ले लेते हैं, जी का मान हम नाइन पॉइंट एट यूज में ले लेंगे। देन यहाँ से कितना आ जाएगा, देखिए जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 5.88 न्यूटन आएगा, 5.88 न्यूटन। तो घर्षण बल तो इतना काम करेगा 5.88 न्यूटन। ओके, इस स्थिति में अधिकतम जो घर्षण बल है ना एफ एस मैक्सिमम, वो तो ये होगा। ओके, अब मैं यहां पर बात करता हूं चलिए मैं आभासी बल की अलग से बात करते हैं। आभासी बल कितना काम करेगा यहाँ पर, आभासी बल है एम ए जीरो, तो ये तो एक इंटू पाँच तो पाँच न्यूटन। अब मेरी बात को सुनना, आभासी बल इस पर पाँच न्यूटन लग रहा है तो घर्षण बल भी पाँच न्यूटन ही लगेगा। तो जबकि सीमांत घर्षण बल है 5.88 न्यूटन, तो 5.88 न्यूटन से कम यदि घर्षण बल लगता है तो ये स्थिर रहेगा। तो इस पर लगने वाला जो घर्षण बल है, देखो सीमांत घर्षण बल तो इतना है, लेकिन आभासी बल ही पाँच न्यूटन लग रहा है, तो इस पर घर्षण बल कितना काम करेगा, पाँच न्यूटन ही काम करेगा। कितना न्यूटन काम करेगा, पाँच न्यूटन। देखो इस क्वेश्चन में मैंने पहले द्रव्यमान नहीं लिखा था, जबकि क्वेश्चन के अंदर है पिंड का जो द्रव्यमान है वो एक किलोग्राम भी दे रखा है, तभी हो पाएगा। मैंने क्वेश्चन को शॉर्ट में उतारा इसलिए जो द्रव्यमान है वो रह गया था। इसको एकदम क्लियर कर लेना कि जितना आभासी बल लग रहा है उतना ही घर्षण बल काम करेगा। ओके, फिर हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। एक 10 किलोग्राम का बेलन, बेलन का द्रव्यमान हमें 10 किलोग्राम दे रखा है, 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से लुढ़क रहा है, 0.5 घर्षण गुणांक दे रखा है। रुकने से पूर्व तय की गई दूरी, देखो मैंने दूरी s बराबर या आप ds बराबर u स्क्वायर अपॉन में टू ए यूज में ले सकते हैं और a के स्थान पर म्यू जी पुट कर सकते हैं। U कितना दे रखा है, u हमें दे रखा है 10, तो 10 का स्क्वायर बट्टे में दो गुणा म्यू का मान है 0.5, जी का मान हम ले लेते हैं 9.8, या मैं 10 ही ले लेता हूँ अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग। मैंने इसको क्या ले लिया, 10 ले लिया, तो 10 ही आ जाएगा आंसर, 10 मीटर। और एस बराबर कितना आ जाएगा, 10 मीटर। ओके, तो विद्यार्थी ये थे कुछ क्वेश्चंस। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं कि जो घर्षण बल है वो क्यों आवश्यक है, घर्षण बल के नुकसान क्या है, ये सब कुछ हम देख लेते हैं। विद्यार्थियों अब यहाँ पर हम चर्चा करेंगे घर्षण के लाभ और हानियों की। सबसे पहले मैं बात करता हूँ यहाँ पर घर्षण के लाभ। घर्षण आवश्यक क्यों है? घर्षण आवश्यक, देखिए घर्षण आवश्यक भी है और कई जगह पर ये बुरा भी है। तो घर्षण एक आवश्यक बुराई है, आवश्यक भी है और कई जगह पर ये बुरा भी हो जाता है। सबसे पहले मैं बात करता हूं दौड़ने या चलने में घर्षण सहायक होता है। देखिए जितना पृष्ठ, जैसे हम किसी पृष्ठ के ऊपर चल रहे हैं, समतल पृष्ठ पर, तो हम क्या करते हैं, जमीन को पीछे की ओर धक्का मारते हैं, तो जमीन हमारे ऊपर आगे की ओर धक्का मारती है, तो घर्षण से ही हमारा चलना या दौड़ना संभव होता है। हमारे जो पैर हैं वो जमीन पर, धरातल पर पीछे की ओर धक्का मारते हैं, जमीन हमारे ऊपर आगे की ओर घर्षण बल के रूप में धक्का मारती है, तत्पश्चात हम जोड़ पाते हैं।
दौड़ पाते हैं। ओके, यदि हमारे पैर और पृष्ठ के मध्य, हमारे पैर और पृष्ठ के मध्य घर्षण कम हो जाए, जैसे मान लो पृष्ठ बहुत ही चिकना पृष्ठ हो, इतना समतल या इतना चिकना हो कि घर्षण बल बहुत कम हो, तो हमारा वहाँ पर चलना या दौड़ना पॉसिबल नहीं हो, पॉसिबल नहीं है। देखिए जैसे मान लो कोई पृष्ठ है, उसके ऊपर ग्रीस या तेल डाल दिया जाए तो वहाँ पर हमारा चलना दूभर हो जाता है। उसके पीछे रीजन क्या होता है? घर्षण कम हो जाता है, हम पीछे की ओर धक्का मारते हैं तो आगे की ओर घर्षण क्रिएट नहीं हो पाता, तत्पश्चात हम चल नहीं पाते। ठीक है, तो घर्षण दौड़ने या चलने के लिए आवश्यक है। पहली बात तो क्या है, घर्षण किस लिए जरूरी है? चलने या दौड़ने में, चलने में या दौड़ने में, वाहनों के चलने में, वाहनों के चलने में भी है ये, वाहनों के चलने में भी। ठीक है, अभी मैं क्लियर कर देता हूं इस चीज को। जैसे कोई जो व्यक्ति है वो ऐसे दौड़ रहा है, इस तरफ दौड़ रहा है, ऐसे दौड़ रहा है, ठीक है, वो क्या करता है, इस पर पीछे की ओर, इस धरातल के ऊपर पीछे की ओर बल लगाता है। ये बल तो धक्का मारा पीछे की ओर, जबकि घर्षण बल पृथ्वी द्वारा इस व्यक्ति के ऊपर आगे की ओर काम करता है। एफ, स्मॉल एफ किधर काम करेगा? आगे की ओर। ओके, तो जब हम पीछे की ओर धक्का मारेंगे तो धरती हमारे ऊपर घर्षण के रूप में आगे की ओर धक्का मारते, तत्पश्चात हमारा दौड़ना या चलना संभव हो पाता है। ओके, फिर हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। जैसे साइकिल के पेडल मारते हैं, तो देखिए साइकिल के पेडल मारते हैं तो देखिए साइकिल के अंदर तो कितने पहिए होते हैं? दो। कितने पहिए हैं? दो पहिए हैं। ये इसके आगे का टायर है और ये इधर इसके पीछे का टायर है। यहाँ पर पेडल मारे जाते हैं, यहाँ पर व्यक्ति इसको बैठकर चला रहा है, इधर से बैठकर चला रहा है। ओके, समझना, ये है आगे का टायर और ये है पीछे का टायर। आगे का टायर पर तो कोई बल नहीं लग रहा, पीछे के टायर पर हम पेडल मारकर बल लगाते हैं, तो इसके ऊपर तो पीछे की ओर घर्षण बल काम करता है। ओके, यहां से जब पेडल मारा जाता है तो पीछे की ओर बल लगाया जाता है, बाह्य बल किधर लग रहा है? पीछे की ओर, तो घर्षण बल आगे की ओर लगता है। स्मॉल एफ किधर लगेगा? आगे की ओर। इस पर घर्षण बल, देखो पीछे वाले टायर की मैं बात कर रहा हूं, पीछे वाले टायर पर पेडल से पीछे की ओर बल लगता है, जिससे घर्षण आगे की ओर और साइकिल आगे बढ़ती है। और आगे वाले पहिए पर तो कोई बाह्य बल तो काम कर नहीं रहा है, तो इस पर घर्षण बल पीछे की ओर ही काम करता है इस पर तो, ठीक है। इस प्रकार से साइकिल आगे बढ़ती है। जो पैडल मारकर हम क्या करते हैं, पहिए से पृथ्वी के ऊपर पीछे की ओर बल लगाते हैं, जिससे पृथ्वी पहिए पर आगे की ओर घर्षण बल के रूप में बल लगाती है, तत्पश्चात साइकिल चलती है। ओके, अब जैसे मान लो आप पेडल लगा रहे हैं तब तो ये है, इसके ऊपर कोई बाह्य बल काम नहीं करा, घर्षण बल पीछे और इस पर घर्षण बल आगे। अब पेडल मारना बंद कर दिया, जैसे साइकिल किसी स्पीड में चल रही है और पेडल मारना बंद कर दिया तो यहां पर बाह्य बल काम नहीं करेगा। दोनों ही स्थितियों में जो घर्षण बल है वो पीछे की ओर गति की विपरीत दिशा में काम करता है, गति की विपरीत दिशा में काम करेगा। ये क्लियर हो जाना चाहिए। साइकिल की गति में पेडल मारते समय आगे वाले पहिए पर घर्षण बल पीछे और पीछे वाले टायर के ऊपर आगे की ओर, और जब पेडल मारना बंद कर दें तो दोनों ही पहियों पर घर्षण बल पीछे की ओर। ठीक है, तो घर्षण तो जरूरी है, घर्षण बिना हम साइकिल नहीं चला सकते, वाहन नहीं चला सकते, खुद नहीं चल सकते। अब देखिए, हमने कुछ क्वेश्चंस में भी देखे, जैसे हमारे पास में ये कोई ट्रक है, ये कोई ट्रक है, इसके अंदर ये हमने कोई वस्तु रख दी है, तो ये वस्तु इसके अंदर ही मौजूद रहे। ये ए जीरो त्वरण से जब आगे की ओर चलती है तो इसके ऊपर एम ए जीरो पीछे की ओर बल काम करेगा और इस बॉक्स और इस ट्रक के पृष्ठ के मध्य एक घर्षण बल इसकी विपरीत दिशा में काम करता है एफ। यदि घर्षण बल काम ही नहीं करेगा तो ये जो वस्तु है ना, इससे लुढ़क कर बाहर गिर जाएगी। देखो मेरी बात को सुनना, क्योंकि जब ये जो ट्रक है वो आगे ए जीरो त्वरण से चलता है तो ये इसके ऊपर पीछे की ओर एक आभासी बल काम करेगा। यदि कोई निर्देश तंत्र त्वरित गति करता है तो निर्देश तंत्र में रखी वस्तु के ऊपर गति की विपरीत दिशा में एक आभासी बल काम करता है और वो आभासी बल है एम ए जीरो, जो कि इसकी गति की विपरीत दिशा में। तो यहाँ पर इस पर आगे की ओर घर्षण बल काम करता है, तत्पश्चात ये इस ट्रक के पृष्ठ के साथ में चिपका रहता है, स्थिर अवस्था में बना रहता है। यदि घर्षण बल नहीं होगा तो ये पीछे की ओर फिसलता फिसलता लुढ़क जाएगा। समझ में आई बात? इसलिए घर्षण आवश्यक है। अगली बात देखें, देखिए घर्षण क्यों जरूरी है। माचिस आप जला रहे हैं ना, वो घर्षण से ही पॉसिबल है। तिल्ली जला रहे हैं माचिस से, तो ऐसे रगड़ रहे हैं तो दोनों पृष्ठों के बीच में, जैसे आप देख रहे होंगे तिल्ली जहां से माचिस के जिस पृष्ठ से रगड़ी जाती है वो थोड़ा सा खुरदुरा होता है, ताकि घर्षण हो और जल्दी से वो तिल्ली जल जाए। हम बोर्ड पर लिख पा रहे हैं, पेन से हम कॉपी में लिख पा रहे हैं, वो घर्षण से ही संभव है। किसके जरिए संभव है? घर्षण से ही संभव हो पाता है। जैसे हम बोर्ड पर लिख पा रहे हैं तो घर्षण से ही संभव हो पाता है। और जैसे मान लीजिए ब्रेक लगा रहे हैं तो वो भी घर्षण से ही संभव है, अन्यथा ब्रेक नहीं लगेगा। अन्यथा ब्रेक भी, चाहे हाइड्रोलिक ब्रेक हो चाहे कोई से हो, ब्रेक तभी काम करेंगे जब घर्षण बल काम करता है। मतलब टायरों को घूमने से रोकना है तो वो तो घर्षण से ही पॉसिबल है, घर्षण से ही पॉसिबल है। अब हम कुछ ऐसे तरीके बताते हैं जिस कुछ ऐसी स्थितियां जो घर्षण है वो एक बुरा काम करता है, घर्षण की बुराइयां अब कर देते हैं हम। पहली बुराई क्या है कि कई बार घर्षण है वो कल पुर्जों, मशीनों के अंदर क्या होता है, मशीनें घूम रही होती है और उनके कल पुर्जों के मध्य अतिरिक्त ऊर्जा खर्च करनी पड़ती है। जैसे घुमाने के लिए आप छोटी सिलाई मशीन लीजिए, सिलाई मशीन के अंदर आप ग्रीस डालते हैं, ऑयल डालते हैं, तब वो स्मूथली चल पाती है। उसके पीछे रीजन क्या है कि उनके जो कल पुर्जे होते हैं उन कल पुर्जों के मध्य आपस में घर्षण बल काम करता है। उस घर्षण बल को कम करने के लिए हम ग्रीस या ऑयल का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो कल पुर्जों के मध्य हमें अतिरिक्त ऊर्जा खर्च करनी पड़ती है। कल पुर्जों के मध्य घर्षण ऊर्जा के रूप में कुछ ऊर्जा नष्ट भी हो जाती है, कुछ ऊर्जा नष्ट भी हो जाती है। तो घर्षण की बहुत सारी बुराइयां भी है, लेकिन जरूरी भी है। जैसे टायर घिस जाते हैं, वाहनों के क्या हो जाते हैं, ब्रेक लगाने पर टायर घिसेंगे, लेकिन ब्रेक लगाएंगे तो रुकेगा भी घर्षण से, और घर्षण से टायर भी घिस जाते हैं, चप्पल घिस जाती है। तो बहुत सारे नुकसान भी है। कुछ ऊर्जाएं, ऊर्जा है वो घर्षण के कारण से समाप्त भी हो जाती है, उसमें ऊर्जा के रूप में खर्च हो जाती है। घर्षण की वजह से मशीनें, कल पुर्जे हैं वो जल्दी घिस जाते हैं, टूट फूट भी उसमें जल्दी आती है, ठीक है। तो घर्षण बुरा है तो जरूरी भी है। तो घर्षण एक आवश्यक बुराई है। घर्षण क्या है? आवश्यक बुराई। ओके, कुछ तरीके ऐसे जिसके सहायता से हम घर्षण को कम कर सकते हैं। देखो कई जगह पर क्या होता है, घर्षण आवश्यक नहीं होता, वहां पर घर्षण हो जाता है। तो उस घर्षण को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, घर्षण को कम करने के उपाय, घर्षण को कम करने के उपाय, करने के उपाय। तो पहला तो है स्नेहकों का प्रयोग करके। स्नेहक जैसे हम तेल, ग्रीस, इन सब का प्रयोग करके, टेलकम पाउडर, इन सब का प्रयोग करके क्या कर लेते हैं, घर्षण को कम कर देते हैं। देखिए विद्यार्थियों, मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे सिलाई मशीन होती है, उसमें हम ऑयल डालते हैं, ग्रीस डालते हैं मशीनों में, तो ताकि कल पुर्जों के बीच में घर्षण बल कम से कम लगे, इसलिए स्नेहक तेल के रूप में होते हैं, ग्रीस के रूप में, टेलकम पाउडर के रूप में होते हैं। तो ये सब क्या करते हैं, घर्षण को कम करते हैं। किसको कम कर देंगे, घर्षण। एक दूसरा इंटरेस्टिंग और एग्जाम्पल है जो कि घर्षण को कम करता है, वह है बॉल बेरिंग द्वारा।
बॉल बेरिंग, बेरिंग का नाम सुना होगा, बेरिंग। बेरिंग इसके अंदर एक्चुअल में क्या होता है, इस तरीके से एक अंदर का भाग होता है, यहाँ पर बहुत सारी छोटी-छोटी बॉलें लगी होती है और ये क्या करती है, दो पृष्ठों के बीच का घर्षण कम कर देती है। ये दो पृष्ठों के बीच के घर्षण को कम करने के लिए बॉल बेरिंग का प्रयोग करते हैं। बेरिंग जैसे पंखे में या जो घूमने वाली मशीनें होती है उनके अंदर आपने बेरिंग, जो टायर वगैरह होते हैं इनमें भी बेरिंग लगे होते हैं, साइकिल का टायर होता है उसमें छोटा बेरिंग लगा होता है, पंखे में भी बेरिंग लगा होता है। तो इसमें क्या होता है, दो जो वृत्ताकार पृष्ठ होते हैं उनके मध्य छोटी-छोटी धातु की गोलियां आपने देखी होगी, उसको हम बोलते हैं बेरिंग, ताकि दोनों पृष्ठों के बीच में घर्षण क्या हो जाए, कम से कम हो जाए। तो ये थी कुछ विधियां जिनकी सहायता से हम घर्षण को कम कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर विराम कोण और घर्षण कोण की चर्चा करूंगा। अब यहाँ पर हम चर्चा करेंगे घर्षण कोण, विराम कोण की। पहले हम घर्षण कोण ले लेते हैं, फिर विराम कोण लेंगे। घर्षण कोण को हम थीटा से पुट करेंगे। देखिए घर्षण कोण की डेफिनेशन समझ लीजिए क्या है, अच्छे से समझ लेंगे कि हमारे पास में ये कोई वस्तु है, ये कोई वस्तु है और ये किसी पृष्ठ के ऊपर इस तरीके से रखी हुई है। इसके ऊपर बाह्य बल इधर लग रहा है एफ। एफ क्या है यहाँ पर, बाह्य बल, ओके। इसके ऊपर घर्षण बल काम करेगा। इस स्थिति में घर्षण बल का जो परिमाण होगा वो इस डायरेक्शन में होगा। मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, ये सीमांत घर्षण की स्थिति में है, एफ एस मैक्सिमम यहाँ पर काम कर रहा है, प्रतिक्रिया बल इधर काम कर रहा है। तो देखिए प्रतिक्रिया बल तथा इस घर्षण बल, प्रतिक्रिया बल और जो घर्षण बल है, इन दोनों के परिणामी एस और प्रतिक्रिया बल के बीच का जो कोण है उस कोण को हम घर्षण कोण कहते हैं। एक बार समझो पहले तो, सीमांत घर्षण की स्थिति में जो घर्षण बल काम करेगा वो एफ एस मैक्सिमम काम करेगा, बाह्य बल की विपरीत दिशा में काम करेगा, ठीक है। तो एफ एस मैक्सिमम क्लियर हो गया। आर और एफ एस मैक्सिमम दोनों का परिणामी है एस। आर और एफ एस मैक्सिमम दोनों का परिणामी क्या है, ये दोनों समकोण पर है। तो जो एस है एक्चुअल में वो एफ एस मैक्सिमम और आर दोनों का परिणामी होता है। एफ एस जो मैक्सिमम है वो म्यू एस इंटू आर होता है, mu S into R. Then यहां से क्या आ जाएगा, आर तो बाहर आ जाएगा, अंडररूट में म्यू एस का स्क्वायर प्लस वन रह जाएगा। ये तो है एस इन दोनों का परिणामी, ओके।
इन दोनों का परिणामी क्या है, ये वाला है, S बराबर एम जी अंडररूट में mu S square plus one. अब इस इनके परिणामी तथा प्रतिक्रिया बल के मध्य का जो कोण है ना, इसको हम घर्षण कोण कहते हैं, थीटा से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करेंगे? थीटा से। ये है एम जी। अब यहां पर आप देखें थीटा की वैल्यू निकालनी है तो टेन थीटा बराबर क्या होगा, लंब, तो ये ये वाली भुजा तो हो जाएगी लंब जो कि एफ एस, मैक्सिमम आधार हो जाएगा कैपिटल आर, तो म्यू एस इंटू आर बट्टे में आर, तो यहां से आ गया म्यू एस। तो थीटा बराबर हमें मिल चुका है tan inverse mu S, tan inverse mu S. तो ये रिलेशन आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, समझना है कि जो घर्षण कोण है, घर्षण कोण की स्पर्शज्या का मान घर्षण गुणांक के बराबर है, स्थैतिक घर्षण गुणांक के बराबर होता है। ओके, अब मैं यहां पर विराम कोण की चर्चा करता हूं। देखिए विराम कोण क्या है, विराम कोण को हम अल्फा से पुट करेंगे। देखिए अच्छे से डेफिनेशन को समझेंगे। वैसे इन सब की जो हम सब कुछ पढ़ा रहे हैं इनकी अच्छे से परिभाषाएं, notes आपको हमारे app पर उपलब्ध हो जाएंगे। app की जो लिंक है वो हमने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ पर जाकर आप app को डाउनलोड कीजिए और इनके हस्तलिखित notes, इन क्वेश्चन की सीट प्राप्त कर सकते हैं। चलिए, विराम कोण, विराम कोण क्या है एक्चुअल में कि क्षितिज के साथ में एक नत तल बनेगा। क्षितिज के साथ में क्या बनेगा, एक नत तल। कि नत तल का अधिकतम कोण, नत तल का क्या होगा, अधिकतम कोण, जहां पर ये जो वस्तु है वो सीमांत स्थिति में रहे, ठीक सरकने की स्थिति में, हालांकि सरक नहीं रही है, ठीक सरकने की स्थिति में होनी चाहिए। तो ये जो कोण होता है इसको हम अल्फा कहते हैं। देखो एक बार मेरी बात को समझना कि ये ठीक सरकने की स्थिति में, हम यहां से इसको ऐसे ऊपर कर रहे हैं, एक स्थिति ऐसी आएगी कि उस कोण से ज़्यादा कोण करते ये यहाँ पर फिसलना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसकी अधिकतम कोण, क्षितिज के साथ में नत समतल का अधिकतम कोण कि नत समतल पर रखी वस्तु स्थिर अवस्था में रहे। नत समतल पर रखी वस्तु कौन सी अवस्था में रहनी चाहिए, स्थिर अवस्था में रहनी चाहिए। तो देखिए इस स्थिति के अंदर ये इधर की ओर फिसलने की स्थिति में होती है, यहाँ पर नीचे की ओर तो काम कर रहा है एम जी, तो इधर इसका एक घटक हो जाएगा एम जी कोस अल्फा, इस डायरेक्शन में इसका घटक हो जाएगा एम जी साइन अल्फा, इस डायरेक्शन में हो जाएगा आर, इस डायरेक्शन F S maximum. सारे के सारे आमने सामने वाले जो बल हैं उनको बराबर पुट कर दीजिए। आर बराबर आ गया एम जी कोस अल्फा और एफ एस मैक्सिमम बराबर आ गया हमारे पास में एम जी साइन अल्फा। इसको मैं दे दूं इक्वेशन नंबर दो, इसे एक दो के अंदर किसका भाग लगा दे हम, एक का, तो क्या आ जाएगा M G sine alpha upon M G cos alpha बराबर F S maximum upon R. तो म्यू एस इंटू आर बट्टे में आर, आर से आर कैंसिल हो गया, एम जी से एम जी कैंसिल हो गया, टेन अल्फा बराबर आ गया है म्यू एस और अल्फा बराबर आ गया है टेन इनवर्स म्यू एस। ठीक है, और टेन इनवर्स म्यू एस किसके तुल्य था, थीटा के तुल्य था। तो यहां से एक रिलेशन हमारे को मिल चुका है कि विराम कोण और घर्षण कोण दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। विराम कोण और घर्षण कोण दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। ठीक है, तो विद्यार्थियों काफी बड़ा वीडियो हो गया है, ए, कुछ क्वेश्चंस हम और ले लेते हैं इनसे ही रिलेटेड। देखिए क्वेश्चन देख लेते हैं अब हम। पहला जो क्वेश्चन है इसमें हमें दो किलोग्राम द्रव्यमान एक नत समतल पर दे रखा है। जो विराम कोण है वो 45 डिग्री है। जो पिंड है वो ठीक गति करना स्टार्ट कर देता है, तो घर्षण बल क्या होगा। तो देखिए इधर इधर नीचे काम करेगा एम जी और इस डायरेक्शन में काम करेगा एम जी कॉस थीटा और इस डायरेक्शन में काम करेगा एम जी साइन थीटा, इस डायरेक्शन में काम करेगा एफ एस या एफ। ठीक है, घर्षण बल हमें पूछा है जो कि एम जी साइन थीटा के इक्वल होगा, दो गुणा में nine point eight into sine पैंतालीस डिग्री और दो गुणा में नाइन पॉइंट एट साइन पैंतालीस डिग्री का मान हो गया एक बट्टे में अंडरूट दो। तो इसको गुणा करेंगे तो उन्नीस पॉइंट छः, एक बटा अंडरूट दो हो जाएगा जीरो पॉइंट सात जीरो सात, गुणा करते ही आंसर आ जाएगा। ओके, अगला जो क्वेश्चन है उसमें हमें विराम कोण दे रखा है, मतलब जो नत समतल के साथ में जो एंगल है वो तीस डिग्री दे रखा है और ये बता रखा है कि ये यहाँ पर फिसल रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, फिसल रहा है। पिंड का द्रव्यमान हम एम जी ले लें तो इस डायरेक्शन में एम जी कोस थीटा, इस डायरेक्शन में M G sine theta. F S बराबर हो जाएगा एम जी साइन थीटा और यहाँ से ये होता है mu S R, mu S R. Then यहाँ से क्या आ जाएगा M G sine theta, mu S R की जगह हम लिख देंगे एम जी आर, क्या हो जाएगा M G cos theta. चले तो हमने म्यू एस का तो सीधा ही फॉर्मूला देखा था, मैंने सीधा ही आपको बता दूं, इतना लंबा चौड़ा नहीं करा मैं। म्यू एस बराबर हमारे पास में था टेन थीटा, तो टेन तीस डिग्री का मान कितना हो गया, एक बट्टे में अंडर रूट तीन हो गया है। ओके, तो ये आ गया म्यू एस। ये क्या आ चुका है हमारे पास में, म्यू एस आ चुका है। तो विद्यार्थियों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने घर्षण के बारे में संपूर्ण जानकारी ली है। वीडियो थोड़ा सा बड़ा है, आपने धैर्य बनाकर यहाँ तक देखा, धन्यवाद दोस्तों।